हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है Anmol और स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Anmol easy learning में। फ्रेंड्स, अगर आपने यूट्यूब पे नया चैनल शुरू किया हुआ है तो ये इस वीडियो से आपको काफ़ी मदद मिलेगी। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि यूट्यूब पे प्रॉपर वीडियो को कैसे अपलोड कर सकते हैं, जिसका तरीका मैंने Step By Step बताया है। अगर आपकी वीडियोस पे व्यूज और सब्सक्राइबर नहीं आते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक Subscribe नहीं किया है तो इसको Subscribe कर लें, आपको आगे भी ऐसी अपडेट मिलती रहेगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो इसको Like करें और ज़्यादा से ज़्यादा share करें।
सबसे पहले आपको अपना यूट्यूब स्टूडियो को ओपन करना है। यूट्यूब स्टूडियो को ओपन करेंगे तो राइट हैंड पे टॉप पे आपको एक क्रिएट का आपको ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे आके आपको अपलोड वीडियो पे क्लिक करना है। अपलोड वीडियो पर जब आप क्लिक करेंगे तो कुछ आपको इस तरह से इंटरफेस मिलेगा। यहाँ पे आपको सिलेक्ट फाइल्स का जो ऑप्शन आ रहा है इस पर क्लिक करना है। सिलेक्ट फाइल पर क्लिक करने के बाद आ, आपको अपनी वीडियो को अपलोड करना होता है। जहाँ पर आपने वीडियो को सेव किया हुआ है वहाँ पे जाके आप इसको सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद अपलोडिंग प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। उसके बाद आपको एक कुछ फॉर्म आपको दिखेगा, कुछ इस तरह से रहेगा। फॉर्म को मैंने पहले से फिल कर लिया है, अदरवाइज़ ये वीडियो काफ़ी बड़ी हो जाएगी। आपको टाइटल में अपनी वीडियो से रिलेटेड आपको मेंशन करना होता है, टाइटल देना होता है। आप देख पा रहे हैं हमने कैसे मेंशन किया है। उसके बाद आपको अपनी वीडियो के बारे में डिस्क्रिप्शन में मेंशन करना है कि आपने वीडियो किस पर्पज़ से बनाया हुआ है। स्क्रॉल डाउन करके भी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। पहले आपको टाइटल मेंशन करना है प्रॉपर तरह से, उसके बाद डिस्क्रिप्शन में आके वीडियो के बारे में आपको मेंशन करना है। वीडियो अपलोड करने में आपको कोई जल्दबाजी नहीं करनी है, आपको प्रॉपर से सारी डिटेल्स को फिल करना। आप देख रहे होंगे कि मैंने कैसे डिस्क्रिप्शन में एक एक चीज़ को मेंशन किया है। उसके बाद जब नीचे की साइड आएंगे तो आपको थंबनेल का आपको ऑप्शन मिल जाता है। प्लस पे क्लिक करके आप आपने जो थंबनेल बनाया है उसको सिलेक्ट कर लेंगे। सिलेक्ट करेंगे तो आपको थंबनेल कुछ इस तरीके से दिखेगा। प्लेलिस्ट का एक आपको ऑप्शन मिलता है। अगर आपने अपनी कोई प्लेलिस्ट बनाई हुई है तो आप उसको यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। अदरवाइज आप यहाँ पे नीचे न्यू प्लेलिस्ट का भी ऑप्शन आ रहा है, यहाँ से प्लेलिस्ट बना सकते हैं और इसको स्किप भी कर सकते हैं अगर कोई प्लेलिस्ट नहीं आपने बनाई हुई है। मैंने अभी Excel से रिलेटेड ट्यूटोरियल अपलोड कर रहा हूँ तो मैंने Excel का प्लेलिस्ट बनाया हुआ है जिसको सिलेक्ट किया हुआ है। ड्रॉप डाउन, इसको स्क्रॉल डाउन करके हम नीचे की साइड में आ जाएंगे। इसको मैंने अभी नो सिलेक्ट कर दिया है। उसके बाद टैक्स का एक ऑप्शन आता है। टैक्स हमें यहाँ पे फिल करने होते हैं। जैसे आप यूट्यूब यूट्यूब पे जाके कोई भी वीडियो को सर्च करते हैं तो जो सर्च में आप लिखते हैं वही टैक्स होते हैं। तो हमने टैक्स को यहाँ पे मेंशन किया है। हर टैक्स के बाद में आपको कॉमा लगाना होता है, तभी वो प्रॉपर वे से यहाँ पे अपडेट होता है। तो मैंने काफ़ी सारे टैक्स डाले हुए हैं। आपको भी अपनी वीडियो से रिलेटेड काफ़ी सारे टैक्स यहाँ पे मेंशन करने होते हैं। उसके बाद हम लैंग्वेज को सिलेक्ट करेंगे। लैंग्वेज में हमें सिलेक्ट करना होता है कि हमने वीडियो किस लैंग्वेज में बनाया है। मैंने हिंदी लैंग्वेज में वीडियो बनाया तो हम यहाँ पे हिंदी को सिलेक्ट कर रहे हैं।
हिंदी को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया है। कैप्शन को हम नन रहने देते हैं। रिकॉर्डिंग डेट एंड लोकेशन मांग रहा है, तो हम यहाँ पे रिकॉर्डिंग डेट को मेंशन करेंगे। तो मैं रिकॉर्डिंग डेट को सिलेक्ट कर ले रहा हूँ जब मैं अपलोडिंग का डेट डाल दे रहा हूँ। वीडियो लोकेशन को भी मैं अभी ब्लैंक ही रहने देता हूँ। कैटेगरी में आके देखेंगे, मेरा वीडियो जो है वो एजुकेशन से रिलेटेड है, तो एजुकेशन को मैंने सिलेक्ट किया है। आप अपनी वीडियो के अकॉर्डिंग जो भी कैटेगरी है उसको सिलेक्ट करेंगे। comment में मैं बाय डिफ़ॉल्ट रहने देता हूँ, होल्ड पोटेंशियल इन अप्रोप्रिएट करके जो comment आ रहा है उसको बाय डिफ़ॉल्ट मैं रहने देता हूँ, उसमें कोई चेंज नहीं करता हूँ। उसके बाद आप नीचे के साइड में देख रहे हैं कि अपलोडिंग हंड्रेड परसेंट लिख के आ रहा है। यहाँ पे प्रोसेसिंग कंप्लीटेड लिख के आ जाएगा। अभी ये प्रोसेसिंग स्टार्ट हो चुका है, तो प्रोसेसिंग कंप्लीट लिख के आएगा, तो हम उसको नेक्स्ट करेंगे। तो थोड़ा वेट कर लेते हैं। अब देख रहे हैं कि फिनिश्ड प्रोसेसिंग लिख के आ गया है, कंप्लीट हो चुका है इट मीन्स। तो इसके बाद हम नेक्स्ट करेंगे। नेक्स्ट आपको वीडियो एलिमेंट्स का एक पेज मिल जाता है। ये काफ़ी बड़ा प्रोसेस है, इसको हम अपनी वीडियो अपलोड करने के बाद भी इस पेज को हम फिल कर सकते हैं। अभी के लिए मैं इसको स्किप कर दे रहा हूँ। इसके ऊपर मैं एक अलग से वीडियो बनाऊँगा जिसके बारे में मैं आपको एक एक जानकारी आपके साथ शेयर करूँगा। इसको नेक्स्ट कर दे रहे हैं। नेक्स्ट करने के बाद हमको कुछ दो तीन ऑप्शन मिलते हैं, प्राइवेट, अनलिस्टेड, पब्लिक। पब्लिक पे हम जब क्लिक करेंगे और उसके बाद हम पब्लिश कर देंगे तो ये वीडियो हमारी यूट्यूब पे प्रॉपर तरह से अपलोड हो जाएगी।